गुड इवनिंग बच्चों, आज के वीडियो में आप सभी बच्चों का <clears throat> पुनः स्वागत है। बच्चों, आज मैं आप लोगों को पढ़ाने जा रही हूँ चैप्टर सिक्स, उपसर्ग एवं प्रत्यय। <clears throat> तो आज हम करेंगे उपसर्ग की चर्चा। उपसर्ग क्या है? उपसर्ग ऐसे लघुतम शब्दांश, ऐसे छोटे शब्दांश जो मूल शब्द के प्रारंभ में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं तो उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं। उप यानी कि पीछे, किसी भी शब्द के पीछे जब कोई भी शब्दांश जुड़ता है और जुड़ने के बाद उसके अर्थ में परिवर्तन कर देता है तो ऐसे शब्द को हम उपसर्ग कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि आदर मूल शब्द है और इसके आगे अन शब्दांश जुड़ जाने से मूल शब्द के अर्थ में परिवर्तन आ गया और नया शब्द क्या बना? आदर से अनादर बन गया। तो मूल शब्दों के आगे जोड़े जाने वाले ये शब्दांश ही उपसर्ग कहलाते हैं। उपसर्ग की प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या हैं उसको भी हम जानेंगे। पहला है, उपसर्ग शब्दों के प्रारंभ में जोड़े जाते हैं जबकि प्रत्यय शब्दों के अंत में जोड़े जाते हैं। ख है, इनका अपना स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता है। हम जो चाहेंगे कि केवल उपसर्ग का ही हम प्रयोग करें स्वतंत्र रूप से, सो हम नहीं कर सकते। जैसे अन्न, अन्न क्या हुआ? अनादर में अन्न उपसर्ग हुआ, तो अन्न का अपना कोई अस्तित्व है? नहीं है। तीसरा है, इनके प्रयोग से मूल शब्द का अर्थ बदल जाता है। जब हम उपसर्ग का प्रयोग करते हैं तो मूल शब्द का जो अर्थ होता है वो क्या होता है, उसमें परिवर्तन हो जाता है। अब आइए हम देखते हैं उपसर्ग के प्रकार। हिंदी में चार प्रकार के उपसर्ग प्रयोग किए जाते हैं, जिसमें से पहला है संस्कृत उपसर्ग, दूसरा है संस्कृत के अव्यय, तीसरा है हिंदी के उपसर्ग और चौथा है उर्दू के उपसर्ग। बात यह है कि जहाँ पे संस्कृत शब्द रहेगा तो वहाँ संस्कृत का उपसर्ग होगा, जहाँ संस्कृत का अव्यय होगा वहाँ वही प्रयोग होगा, जहाँ हिंदी शब्द होगा, मूल शब्द हिंदी होगा तो उसका जो है सो उपसर्ग भी क्या होगा, हिंदी ही होगा। जहाँ मूल शब्द उर्दू होगा उसका उपसर्ग भी उर्दू ही होगा। इस प्रकार आपके बुक में दिया हुआ है संस्कृत के उपसर्ग, संस्कृत के अव्यय, इसको आप देख लेंगे। उसके बाद है हिंदी के उपसर्ग। जैसे देखिए अभाव क्या है, हिंदी शब्द है, तो अभाव का जो अ उपसर्ग जो लगेगा वो भी क्या होगा, हिंदी का ही होगा। जैसे उर्दू में देख लीजिए, उर्दू के उपसर्ग उपसर्ग, अर्थ और उदाहरण, जैसे नापसंद, नालायक, नादान, नासमझ। तो जो जिसका उपसर्ग होगा उसका मूल शब्द भी वही होगा, चाहे वह हिंदी हो, उर्दू हो, संस्कृत का उपसर्ग हो या फिर संस्कृत का अव्यय हो। इस प्रकार आज आपने उपसर्ग पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम ये इसका जो अभ्यास कार्य होगा उसको भर करके फिर आप लोगों को वीडियो में अपलोड करवाएँगे और फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे प्रत्यय। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप इसको पढ़िए, जहाँ तक आपको होता है आप उसको भरने की भी कोशिश कीजिए, जो नहीं होगा तो फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको ये भी भरवा दिया जाएगा। धन्यवाद।